Hi friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम जानेंगे कि जल्दी गोरा होने के लिए किन किन पदार्थों को चेहरे पर लगाया जाता है। संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में देंगे। त्वचा के रंग को गोरा करने के लिए कई लोग कई तरह के केमिकल युक्त प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। इन केमिकल युक्त प्रोडक्ट से स्किन को साइड इफ़ेक्ट होने का खतरा रहता है। ऐसे में स्किन को गोरा करने के लिए नेचुरल यानी प्राकृतिक उपायों का सहारा लेना चाहिए। चेहरे पर चमक लाने के लिए हल्दी का उपयोग करना चाहिए। हल्दी में करक्यूमिन होता है, जिसमें मजबूत एंटीऑक्सीडेंट और अनुन्नत गुण होते हैं। यह हानिकारक फ्री रेडिकल्स को जो त्वचा को नुकसान पहुंचाते हैं उनको नष्ट करता है और यह कोलेजन को बढ़ाता है, जो त्वचा को कोमल एवं चमकदार बनाता है। इसके बाद फ्रेंड दूसरे पे हो गया नारियल। इसके बाद नारियल के तेल का उपयोग करके चेहरे पर चमक ला सकते हैं। यह नुस्खा रूखी त्वचा के लिए सबसे अच्छा काम करता है। नारियल का तेल त्वचा की नमी बरकरार रखता है और ज़रूरी फैटी एसिड से भी पोषित करता है। इसमें पाए जाने वाले फिनोलिक एसिड इसके एंटीऑक्सीडेंट गुणों में योगदान करके त्वचा में चमक लाते हैं। अब बात कर लेते हैं नींबू के बारे में। नींबू नींबू चीनी के कण चेहरे की मृत कोशिकाओं से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं। नींबू चेहरे पर से धब्बे तथा कालेपन को दूर करके चेहरे पे चमक लाता है। अब फ्रेंड तीस चौथे पे हो गया पपीता। पके पपीते में पपायन नामक एंजाइम होता है जो एक्सफोलिएटर के रूप में काम करता है। यह धीरे धीरे चेहरे से मृत कोशिकाओं को हटा देता है और त्वचा को जवान बनाता है। यह गंदगी और चेहरे को भी साफ करता है, जिससे चेहरे पर मुहासे और दाग धब्बे नहीं होते हैं। अब फ्रेंड हम बात कर लेते हैं पाँचवें पे मुल्तानी मिट्टी के बारे में। मुल्तानी मिट्टी यह त्वचा से अतिरिक्त तेल को अवशोषित करती है और इसे इसे नरम और कोमल बनाती है, जिससे चेहरा चमकदार होने लगता है। अब फ्रेंड छठवें पे शहद हो गया। शहद शहद में एंटी माइक्रोबियन और नमी लाने वाले गुण होते हैं जो त्वचा को नरम और स्वच्छ बनाते हैं। यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो त्वचा को कोमल एवं स्वच्छ बनाते हैं और दाग धब्बे कम करने के साथ स्किन पर चमक और निखार लाते हैं। तो दोस्तों इन सब पदार्थों को लगाकर आप अपने चेहरे पर चमक और निखार ला सकते हैं। तो यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें दोस्तों।